नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ अपने घर के मंदिर में रखे हुए जो मूर्ति हैं उनके लिए छोटे-छोटे से ये प्यारे से वस्त्र, जैसे कि ये गणेश जी छोटे से और Lakshmiji, Kanhaji, शंकर जी, जो सबकी मूर्तियाँ हैं उनके लिए मैं अलग-अलग साइज के आज कपड़े बनाना बताऊंगी। आज मैं कई तरह के ये इस तरह के कपड़े आपको बनाना बताऊंगी जिससे कि आप अपने मंदिर को सजा सकते हैं और बहुत ही सुंदर लगेगा मंदिर। ये देखिए अलग-अलग साइज के अलग-अलग कपड़े मैंने भगवान के लिए बनाए हैं। तो सबसे पहले हम ये सबसे बड़े वाले कपड़े से शुरुआत करते हैं। तो इस कपड़े की जो चौड़ाई है वो 4 इंच है, यानी कि 4 इंच, और लंबाई 30 इंच यानी कि 30 इंच है। और ये मैं साटन का कपड़ा ले रही हूँ। अब अगर आपके पास इस तरह का लेस रखा हो तो जो किनारा है कपड़े का उसको इस तरह से ऊपर की तरफ, ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए और उसके ऊपर ये नीचे की साइड ये पूरा ये लेस को लगा लें इस तरह से। किसी भी कलर का लेस आप इसमें लगा सकते हैं। अगर चौड़ा लेस है आपके पास तो आप थोड़ा चौड़ा लेस भी लगा सकते हैं। इस तरह से हम पूरा एक किनारे से दूसरे किनारे तक लेस लगा लेंगे इसमें। ये जो कपड़ा है जो Kanhaji की मूर्ति लगभग 4 नंबर वाली आती है उसके लिए सही रहता है। तो ये देखिए अब एक बार ये ऊपर से भी सील लेंगे ताकि ये अच्छे से इसमें सेट हो जाए। ये देखिए इस तरह से ये लेस मैंने इसमें लगा लिया है। अब ये किनारे चाहे तो आप सेम उसी कलर का लगा सकते हैं या फिर दूसरे कलर का लेस लगा सकते हैं इसमें। तो ये मैं इसमें ब्लू कलर का लेस लगा रही हूँ किनारे किनारे। ये लेस वही है जो कि हम पाइपिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से दोनों साइड में हम लगा लेंगे। अब ये लेस 3 साइड लग गया है। अब ऊपर की तरफ हमें इसमें प्लेट्स देना, देना है। तो हम ये छोटे-छोटे इसमें जो ये इस तरह से चुन्नट देंगे। इस तरह से ये छोटा-छोटा इसमें प्लेट्स दे देना है। बिल्कुल पास-पास रखना है, बिल्कुल इस तरह से।
इसी तरह से हम पूरे किनारे तक इसमें प्लेट्स देंगे और ये अपने आप ये गोल साइज होता जाएगा। तो ये देखिए, अगर इसका मेज़रमेंट सही रहता है तो ये अपने आप ये बिल्कुल गोल सा हो जाएगा। ये देखिए, ये बिल्कुल गोल शेप में हो गया है। अब जहाँ पर हमने ये प्लेट्स दिया है, चुन्नट जहाँ पर दिया है, वहाँ पर भी ये लेस लगा लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए, ये इसमें लेस लग चुका है। अब ये नीचे का ये जो घाघरा है वो तैयार हो गया है। अब ऊपर जो चोली होती है उसके लिए हम इस तरह से ये लेस लेंगे। इसकी लंबाई सिक्स इंच है। अब बीच में इस तरह से इसमें निशान लगा लेंगे हम, और जहाँ पर हमने निशान लगाया है उसी के बिल्कुल सटा के बगल-बगल इन दोनों जो है ये ऊपर का ये जो लेस है इसको लगा देंगे इस तरह से। बिल्कुल इस तरह से पास-पास लगाएंगे इसको। इसी तरह से दूसरा भी हम लगा लेंगे इसमें। अब ये पहला वस्त्र हमारा तैयार हो गया है Kanhaji का। अब हम दूसरा ड्रेस बना लेते हैं। तो दूसरा जो बच्चों के नए-नए जो कपड़े आते हैं जिसमें स्लीव लगा रहता है, जिसको हम पहले ही निकाल लेते हैं जब वो पहने नहीं रहते हैं, इस तरह के जो स्लीव्स होते हैं जब उनसे हम ड्रेस बनाते हैं तो उसका जो शेप है वो बहुत ही प्यारा आता है। बस इतना ध्यान रखिए कि जो भी हम ये कपड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं भगवान जी के लिए बनाने के लिए, वो बिल्कुल भी पहना हुआ या यूज़ किया हुआ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नया ही रहना चाहिए। तो अब ये देखिए किनारा भी हम इस तरह से मोड़ के उसमें भी लेस लगा लेंगे। और अब ये देखिए ऊपर की साइड जहाँ पर ये हल्का सा ये गोल शेप दिया हुआ है वहाँ पर हम इसको ये इस तरह से प्लेट्स देंगे। इस तरह से छोटा-छोटा प्लेट्स हम दे देंगे इसमें।
अब इसमें भी जहाँ पर हमने ये प्लेट्स दिया हुआ है वहाँ पर ये इस तरह का लेस लगाएंगे। ये देखिए इसका शेप भी कितना प्यारा आया है। अब इस तरह का ये लेस लग लेंगे, लगभग ये छः इंच लंबा है। इसको इस तरह से बिल्कुल बीच में हम लगा लेंगे, तो बीच में चाहे तो आप इसमें इस तरह से फोल्ड करके निशान लगा लें। अब बिल्कुल बीच में इस तरह से ये जो लेस है हम इसको सिल लेंगे क्रॉस करके इस तरह से। ये देखिए अब ये नीचे की तरफ हम इसको इस तरह से हल्का सा सिल लेंगे। तो ये देखिए ये दूसरा ड्रेस भी हमारा रेडी हो गया है। अब देखिए इसी तरह से मैंने एक और ड्रेस बनाया है, तो उसमें ये इस तरह से ये दो स्लीव लगाए हैं भगवान के लिए और सेम उसी तरह से सिला है, बस इसमें ये दो लगा लिया है मैंने लेस। अब हम ये सबसे छोटा वाला जो ड्रेस है उसको बना लेते हैं। इसकी चौड़ाई दो इंच और लंबाई छः इंच है, यानी कि सिक्स बाई टू का ये कपड़ा है। तो इसको हम इस तरह से फोल्ड करके पहले ये साइड का सिल लेंगे, इसका ये किनारा सिल लेंगे और नीचे की तरफ लेस इसमें मैंने लगा लिया है पहले से ही। अब इसमें भी हल्का हल्का सा हम ये प्लेट्स दे देंगे।
ये वाला ड्रेस मुझे सबसे सही लगता है क्योंकि इसको पहनाना बहुत ही आसान रहता है। तो ये देखिए इस तरह से हम अब ये लेस लेंगे और दोनों साइड में ये बांधने के लिए छोड़ के और बीच में सिलाई करेंगे। ये लगभग दस इंच लंबा है। आप अपने हिसाब से इसको छोटा बड़ा भी रख सकते हैं, जैसे कि आपके घर में मूर्ति हो उसी हिसाब से। अब इसको जहाँ पर हमने प्लेट्स दिया है वहाँ पर इसको सिल लेंगे। तो दोनों साइड में ये बांधने के लिए थोड़ा-थोड़ा छोड़ देंगे और उसके बाद बाकी इसको सिल लेंगे। तो ये हमारा ये जो भगवान का वस्त्र है वो तैयार हो गया है। अब इससे मैं अपने मंदिर को सजाऊंगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.